कुछ है हलो स्टूदेन्ट वुलकुम बैक आजनल दिन्हें यह वीडियो इंपॉरेंट होने वाला पर रिवाइश टाइम टेबल बताने वाला हूं रिवाइश टाइम टेबल जो मार्च में होने वाली है टेंच की बोर्ड एक्जाम और इसके साथ फूरेक पूरे टाइम हैं कि किस टाइम को आपको एंट्री मलेगी एक्जाम में कभ आपको प्ल Minuto कभ आपको दित्रा भी और सब्सक्राइब गया सब्सक्याइब सब्सक्कराइब सब्सक्राइब इन लोगों के लिए इंगलीश में बाती शुरू रही है ंथे इंग्लिश मेडियम में नहीं है यह इंग्लिश मेडियम को छोड़के बाकि सारी मेडियम के लिए इसके साथ ही आपको बता दूए जो लास्ट मार्च को देख सकते हैं यहां पीछे आपको दिख रहा है अगर आपको यह चाहिए तो इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन में लिंक में दी हुए वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं अब मैं आपको बता दू जो लेंग्विजे से हिंदी मारटी इंग्ली जैसे आप जानते है एक्ट से दो बज़े तक दो पहर के यानि शाम के टाइम बोल जाकते हैं तीन से शे बज़े तक बट दो पहर के इस प्लोट में आपकी जो एक बहुत ही रेर एक्जाम सोंगी जैसे फ्रेंच जर्मन या तो कंपोजिट एक्जाम जो होती है संस्कृत वगरे वो एक्जाम अगर कि साइंस और जोग्रोफी यह सब के सब दो घंटे के पर हैं जो ग्यारा से टाइमिंग है बट हिस्ट्री जो है यह आप जानते हैं इसके लिए आपको टू एन हाफ दिया गया है लेवन तू बज़े से देड़ बज़े लगे बट क्या ग्यारा बज़े एक्जाम स्टार्ट होगी नहीं यहां पर मैं बिल्कुल इंपोर्डेंट बात बताने वाला हूं बहुत से बच्चों को पता नहीं होता है वह कंफीज होते हैं उनका बहुत सारा टाइम वेश्ट होता है पेपर छुड़ यादा है सबसे पहले जो मैं बताने जा रहा हूं से ध्यान से सुनिए आपका जो एक्जाम है घ्यारा बज़े का टाइम टेबल में दिया हुआ है लेकिन आपको 10 बज़े तक सेंटर पर पोँंच जाना है विकज्च एक्जाम के सेंटर पर जो एंट्री होती है एक्जाम रूम में वह 14 बज़े 10 30 को हो जाती है साधे दस बचे के बाद जब आप अपना जो सीट लेते हैं आपने क्लास में जाकर बैठते हैं तो आपको एंसर पेपर मिल जाता है जिस पर आप एंसर लिखने वाले हैं अब आपको एंसर पेपर इतना हाफ एनार पहले क्यों दिया जाता है कि आप अपना सीट नमबर अपन को जो question paper है वो पढ़ने के लिए time दिया जाए जो एक्टिविटी बेस्ट है उसमें paragraph होते हैं पढ़ने में टाइम वेस्ट होता है इसलिए 1050 याने 11 बजने में जब 10 मिनट बाकी होगा तो आपको question paper भी मिल जाएगा जो supervisor आपको question paper देंगे बट वो सिर्ट करने के लिए 11 बजे तक जो 10 मिनट है वो आपको question paper रीड कर सकते हैं जैसे 11 बजने की बेल बसती है तो आपको क्या करना है आप लिखना स्टार्ट कर सकते हैं इसके साथ यह बता दू कि पहले जो है कुछ बच्चे लेट आते थे 11 बजे के बाद तो चलता था बट अभी इसका भी time limit कर दिया गया है कि 11 बजने के 10-15 मिनट बाद अगर आते हैं तो आपकी entry की जाती है सेंटर पर आपका सीट नंबर मोबाइल नंबर आपका नाम वगरे डिटेल की आप लेट आएं इसलिए आपको लेट बिल्कुल नहीं जाना है दो घंटे का पेपर है तो आपका एक बज़े पेपर खतम हो जाएगा और अगर आपका history का पेपर है तो देड़ बज़े खतम हो जाएगा आप एकजाम के बीच में बाहर नहीं जा सकते आप एकजाम का पेपर दे के जल्दी घर नहीं जा सकते आपको ट्यूलेट वगए जाना है पानी पीना तो यह परमिशन दी तो यह बेसिक चीज़ है आपको मालूम होना चाहिए उन लेके तो उमीद करता हूं द और सारे के सारे नाई अब्डेट्स मेरी चैनल पर हैं आप जाकर देख सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों आगले वीडियो में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो